तो Gita के दूसरे अध्याय में अभी तक हमने अड़तालीस अड़तालीस श्लोक तक किया था। आज हम उनचास उनचास श्लोक से करेंगे। जो टॉपिक चल रहा है बुद्धि योग, the yoga of wisdom. यहाँ विजडम का सिर्फ इतना सेंस है कि जब हम कोई काम करते हैं उस समय हमारा स्टेट ऑफ माइंड कैसा हो, और जब आपकी स्टेट ऑफ माइंड उसके रिजल्ट में क्या मिले उसके प्रति अट्रैक्टेड ना हो, और उसकी जो डुअरशिप है उसको क्लेम ना करे, जो भी रिजल्ट मिले उसको एक्सेप्ट करे, अच्छा बुरा जो भी है, और उस उस फल का, उस रिजल्ट को मेरे द्वारा ही हुआ, I am the doer of that, इस तरह के सेंस ना रखे। ये उस बुद्धि योग या कर्म योग की पार्ट है। और धीरे धीरे जब ऐसा आप प्रैक्टिस करते हैं तो आपको जो अचीव करना है इसमें the tranquillity of mind, मन आपकी पूरी तरह एक जैसा रहे, एक जैसा सिद्धि असिद्धि में भी, जब आप अचीव करते हैं या जब आप फेल हो जाते हैं, जब आप सक्सेसफुल होते हैं या जब आप अनसक्सेस होते हैं, तो दोनों परिस्थिति में आपका मन एक जैसा हो जाए तो फिर आप उस रास्ते पर, ठीक रास्ते पर चल रहे हो, अचीव कर रहे हो। तो ये इसी डिस्कशन में हम चल रहे थे। अगला श्लोक उसी से रिलेटेड है। दूरेण ह्यवरम कर्म बुद्धि योगा धनंजय बुद्धौ शरणमन्विच्छ कृपणः फलहेतवः। हे धनंजय, धन को, वेल्थ को जीतने वाले, बुद्धि योग से ये जो आम कर्म है, जो नॉर्मल एक्टिविटीज है, वो इंफीरियर होता है, और दूरेण it's far inferior है, बहुत छोटा है। इसीलिए बुद्धौ शरणम अन्विच्छ, इसीलिए उस बुद्धि में अर्थात the yoga of wisdom या कर्म योग में शरण जाओ, रिफ्यूज लो और उसी को प्रैक्टिस करने की कोशिश करो। क्योंकि जो लोग फल का कारण बनते हैं, फल हेतु, अर्थात जो रिजल्ट मिले वो मेरे मेहनत, मेरे कारण मिला, ऐसा जिनका सोच है, या कोई भी काम करते हैं उसका रिजल्ट पाने की इच्छा से करते हैं, वो कृपण होते हैं, माइजर्स होते हैं, कंजूस होते हैं, छोटे होते हैं। दो तीन चीजें लेंगे। सबसे पहले जरा जो जो हल्की फुल्की है, धनंजय। धनंजय अर्जुन के लिए आता है। एक शब्द आया था उसके लिए कि वो नींद को भी जीत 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 जा जीता हुआ है। उसकी स्टोरी आपको बताया था कैसे ज्ञान सीख सीखने के लिए वो रात को सोना भी बंद कर दिया। उसी तरह एक शब्द आता है धनंजय, अर्जुन के ही एडजेक्टिव। तो ऐसा जब युधिष्ठिर ने बड़ा राजसूय यज्ञ किया तो राजा लोग दो तरह के, वैसे तो बहुत तरह के बड़े बड़े यज्ञ होते हैं, उसमें दो बड़े पॉपुलर यज्ञ हैं। एक है अश्वमेध यज्ञ और एक है राजसूय यज्ञ। अश्वमेध यज्ञ विक्ट्री के लिए होता था। जो नॉन इंडियन राजा होते थे ना, और जो एंशिएंट इंडियन राजाओं में फर्क समझिए, वो चाहते थे मिनिमम वायलेंस हो, मिनिमम वार हो, और उसमें वो क्या करते थे, और जितना भी चाहते थे तो वो चारों डायरेक्शन में या हर डायरेक्शन में घोड़े भेजते थे। <clears throat> हर्ष, और उस घोड़े में पट्टी बंधी होती थी, एक प्लेट, उसमें लिखा होता था कि मैं अमुक राजा का घोड़ा हूं, अगर आप एक्स और वाई राजा के सबॉर्डिनेट बनना एक्सेप्ट करते हैं तो फिर मुझे मत पकड़ो। राजा या उसकी जो सोल्जर्स हैं वो अगर सपोज घोड़ा दौड़ के जा रहा है, दूसरे देश में एंटर किया, चलो मेक्सिको में एंटर किया अमेरिका का घोड़ा, मेक्सिको के जो आर्मी है, पुलिस है, इन्होंने अपने राजा को इन्फॉर्म किया कि ऐसा घोड़ा आया है अमेरिका के राजा का और उसमें ये लिखा है। तो राजा के पास दो ऑप्शन है, इधर वो कहे कि ओके I am, मैं एक्सेप्ट करता हूं कि मैं आपके सबॉर्डिनेट राजा बन के रहूंगा, तो फिर घोड़ा आगे बढ़ जाएगा। अगर वो कहता है नहीं I don't accept it, then वो घोड़ा को पकड़ेगा। तो घोड़ा को पकड़ लेगा तो घोड़े के साथ जो आर्मी आई हुई है उनके साथ उनकी वार होगा।
अब वो लड़ाई में फिर जो जीतेगा हारेगा देखा जाएगा, पर बिना लड़ाई के कुछ राजा एक्सेप्ट कर ले, क्योंकि बहुत सारे राजा वीक होते हैं, कमजोर होते हैं, उनको अननेसेसरी लड़ाई करके मरने की मारने की जरूरत नहीं है। जस्ट जस्ट एक्सेप्ट it, या आप you are the king of king, so I am a king but I am under you, मैं आपके अंदर राजा हूं। तो इस तरह हर घोड़े के साथ बहुत सारे आर्मी, आर्मी के कमांडर तो जाते हैं और उनके एक टारगेट होता है कि इतने राज्यों को हमें जीतना है, वह इतने एक साल तक, एक साल दो साल जो भी उनकी फिक्स टारगेट है, इतने तक घोड़े जाएंगे। तो जिन्होंने एक्सेप्ट कर लिया कर लिया, जिन्होंने नहीं किया उनके साथ वार होगी, बैटल होगा, लड़ाई होगा, लड़ाई में वो जीतेंगे। और नॉर्मली जो घोड़ा भेजता है वो तभी भेजता है जब वो श्योर है कि मैं इतना पावरफुल हो गया हूं कि मुझे कोई हरा नहीं सकता। तो वो फिर जब कंक्लूड होगा, जब उसने बहुत सारे राज्यों को, किंगडम को जीत लिया और सारे घोड़े वापस आ जाते हैं, तो उस उसको कंक्लूड करने के लिए एक बहुत बड़ा यज्ञ होता है। तो उस यज्ञ में जो प्राचीन काल के यज्ञ होते थे ना, उसमें वो मल्टी एस्पेक्ट वाले होते थे, वो सिर्फ रिलीजियस नहीं होते थे। तो उसमें यज्ञ में वो कल्चरल भी होता था, एंटरटेनमेंट भी वहां होता था, पॉलिटिक्स भी वहीं होती थी। तो सारे राजाओं को बुलाया जाएगा, जो राजा अभी बैटल के थ्रू या एक्सेप्ट कर लिया तो वो सब वहां इकट्ठा होंगे, उनको रिसीव किया जाएगा। जो जो सपोज राम ने अश्वमेध किया है ना, तो फिर वो राम को मान सब मिलकर के राम का राज्याभिषेक करेंगे। You are the king of king, उसको कहते हैं किंग ऑफ किंग्स, चक्रवर्ती राजा। एक होता है राजा, king of a kingdom, king of kings, जो बाकी राजाओं के ऊपर जो बड़ा राजा है। जैसे आज की भाषा में कहें स्टेट्स के गवर्नर हैं और एक प्रेसिडेंट है, है ना। तो वो अश्वमेध यज्ञ में कंक्लूड होता था, तो इसीलिए उसका नाम अश्व से जुड़ा हुआ है। वो भी बहुत बड़े रूप में होता था, क्योंकि बहुत सारे राजा महाराजे, हजारों लाखों लोग आते थे, उनकी तैयारियां करना, और वो यज्ञ महीनों तक होता था। एक होता है राजसूय यज्ञ। राजसूय यज्ञ जीतने से लेन देन नहीं, आप किसी भी तरह बहुत ज्यादा प्रॉस्परस हो गए, पावरफुल हो गए ना, you have lots of wealth, prosperity, तो आप चाहते हैं कि मैं एक बड़ा यज्ञ करूं, सेलिब्रेट करूं अपनी राजा होने का, तो उसको राजसूय यज्ञ कहते हैं। वो एक साल तक कम से कम चलता है, वन ईयर सेलिब्रेशन होता है। उसमें भी वही सारे राजा लोग आते हैं, भीड़ भाड़ होता है, गेस्ट होते हैं। तो युधिष्ठिर ने जब इंद्रप्रस्थ को अपना राज्य बनाया, किंगडम, पता है ना इंद्रप्रस्थ आज के डेट में कौन है? दिल्ली। जो दिल्ली है वो इंद्रप्रस्थ है, है ना। तो तो इंद्रप्रस्थ बना तो उसने सोचा कि मैं राजसूय यज्ञ करूं। तो उस यज्ञ के लिए जब आप पहले यज्ञ करते थे तो पहले तो आपको दो तीन चीजों की जरूरत होती थी प्रिपरेशन के लिए। You need lots of money, well, खाना पीना, लोग लाखों लोग आएंगे, उनके लिए खाने पीने के arrangement, tent house, royal tent house बनता है, है ना। तो क्या हुआ, युधिष्ठिर अपने चारों भाइयों को चारों भेजता भेजा, साउथ में, नॉर्थ में, ईस्ट में, वेस्ट में जाओ, ज्यादा से ज्यादा राजाओं को जीतो, विन करो, कंकर करो और ज्यादा से ज्यादा वेल्थ लेकर के आओ, क्योंकि राजसूय यज्ञ में खर्च होगा, और राजाओं को इनवाइट भी करो, जहां जहां जरूरत पड़े उसको कंकर करो। तो सब लोग गए। तो उनमें सबसे ज्यादा जो राज्यों को जीता, वेल्थ इकट्ठा किया, वो अर्जुन था। और खाली वो राज्य जीता और धन इकट्ठा नहीं किया, उन्होंने बहुत सारे राज्यों के साथ जो डीलिंग होती है उसके कारण उन्होंने बहुत सारे विवाह भी किया। आपको पता है राजा लोग की जो मैरिज होता है वो उसमें एक तो मैरिज होता है अपनी फैमिली के लिए अपनी इच्छा से, और बहुत सारे शादियां वो करते हैं पॉलिटिकल डील के लिए, है ना। नहीं तो पॉलिटिकल डील के लिए भी शादियां करते हैं। तो अर्जुन ने भी बहुत सारे वो शादियां की, वो मणिपुर की ए, ए, जो आजकल मणिपुर राज्य है उसकी राजकुमारी, नागालैंड जो है नागराज्य उसकी राजकुमारी, तो वो ईस्ट में बहुत उधर म्यांमार प्यांमार आगे तक गए, बहुत धन संपत्ति लाए। तो इसीलिए उसको धनंजय कहा गया, क्योंकि the winner और conqueror of wealth, lots of money और वेल्थ लेकर के वो आए थे। चलिए तो खैर स्टोरी हुआ, थोड़ा मैं जो शॉर्ट में आपको बताया।
तो अब श्लोक पर आते हैं। हे धनंजय, चलिए श्लोक देखिए। दूरेण ह्यवरम कर्म बुद्धि योगा धनंजय। हे धनंजय, धन को जीतने वाले अर्जुन, बुद्धि योग से जो नॉर्मल कर्म है बहुत ही अवर होते हैं। अवर कहते हैं इंफीरियर होते हैं। जो आम कर्म क्या होते हैं, जो जनरल कर्म जो हम और आप करते हैं, हर चीज के पीछे हमारी अपनी हम फायदा नुकसान कैलकुलेशन करते हैं, रिजल्ट मिल गया, सुख अच्छा हो गया उछलते हैं, बुरा हो गया रोते हैं, एक्सक्यूजेस ढूंढते हैं, खराब हो गया तो ब्लेम ढूंढ ब्लेम करने के लिए, कंप्लेन करने के लिए लोगों को ढूंढते हैं। तो ये सब चीजें चल और, और, और जीत गए तो जी सब मेरे कारण हुआ। That's the common human being की जो एक्टिविटीज है, ये बहुत ही अवर होता है, बहुत ही लो क्वालिटी की होती है। किससे? बुद्धि योग से, योगा ऑफ विजडम। यहाँ बुद्धि योग से कर्म योग के बारे में कह रहे हैं। यहाँ कर्म योग शब्द नहीं, बुद्धि योग शब्द है, पर जो डिस्क्रिप्शन है वो कर्मों के बारे में। पर कर्म योग क्यों नहीं कहा शब्द? क्योंकि यहाँ कर्मों से लेन देन नहीं है। कर्म तो आप वही करोगे, वही काम करोगे, वही बिजनेस करोगे, वही ऑफिस का काम करोगे, वही पॉलिटिकल काम करोगे, वही वॉरियर का काम करोगे। तो काम से रिलेटेड तो कुछ कहा नहीं। काम के पीछे जो तुम्हारा इंटेंशन है, जो एटीट्यूड है, जो स्टेट ऑफ माइंड है, उसकी बात हो रही ना, वो चेंज करना है। कर्म योग में कर्म नहीं बदलना होता है, कर्म छोड़ना भी नहीं होता। कर्म योग में बुद्धि, माइंड को चेंज करना होता है, माइंड को उसी हिसाब से रखना। इसलिए बुद्धि योग से नॉर्मल कर्म बड़ा इंफीरियर होते हैं। और दूसरा, बुद्धौ शरणमन्विच्छ कृपणा फल हेतवः। इसलिए है अर्जुन, बुद्धि में ही सरेंडर करो। ये जो बुद्धि योग है, जो मैंने तुम्हें एक्सप्लेन किया कि कर्म को करते समय तुम्हारा बुद्धि विजडम कैसा रहे, उस बुद्धि योग को ही मैं अपने आप को सरेंडर करो, मतलब उसी को ही एक्सेप्ट करो, उसी की तरह जीने की कोशिश करो। क्योंकि जो लोग फल फल के हेतु होते हैं, those who are the instrumentals in making their action bear fruit, वो कृपण होते हैं। कृपण का मतलब कंजूस होता है, माइजर मतलब पीटी होते हैं। मतलब एक्चुअली हमारे यहाँ जो कंजूस होते हैं ना, माइजर, उसको संस्कृत में कृपण कहते हैं, क्योंकि कृपा they are the दे वो वो कंपैशन के लायक होते हैं। क्यों होते हैं, ध्यान से सुनिए। आप बहुत कंजूस कौन होता है भाई साहब? बहुत पैसा कमाता है, कम पैसा बहुत है, खर्चता नहीं। पैसे खर्चने की तीन उपाय है, हुँ? दानम, भोग, नाशः। इधर आप एंजॉय करो जो पैसा कमाया, और दूसरों को दो, डोनेशन चैरिटी में दो, या तो आप खुद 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 ही एंजॉय कर लो, या सब कुछ दे दो, या उसमें बांटो, कुछ कुछ एंजॉय करो, कुछ दूसरों के के लिए दो। और जो दोनों नहीं करता, उसकी पैसे, जो पैसा है, वेल्थ है, उसकी क्या होता है? नाशः, विनाश होता है, बर्बादी होती है। बर्बादी कैसे होती है? वो खुद नहीं भोग पाया पैसा। हमारे बहुत सारे आ, ये इंडियन लोगों में ये इस तरह की नेचर है, अभी धीरे धीरे चेंज हो रहे हैं। क्या पूरी जिंदगी हर तरह के ऑनेस्टली डिसऑनेस्टली रात दिन मेहनत करके खूब पैसा कमाएंगे, पर ना खुद दो पैसा अपने लिए खर्च करेंगे, ना एंजॉय करेंगे, ना कोई जरूरत पड़े किसी को भाई चलो हजार डॉलर दे दिया, पांच हजार दे दिया, नहीं वो भी नहीं, पांच डॉलर, दस डॉलर, सौ डॉलर करेंगे। और पैसा क्या होगा, मरने के बाद उनके बच्चे खाएंगे या सरकार ले लेगा, तो उनको कोई, उसको क्या मिलता है। और बच्चे क्या होते हैं, आप जब अपने खुद ना खा करके अपने बच्चों के लिए देकर जाते हैं, किस तरह आप सोसाइटी को करप्ट करते हो। आप हार्ड वर्क करते हो, आप एंजॉय नहीं करते हो। और आपके पास बहुत पैसा है, आपके बच्चे हार्ड वर्क नहीं करेंगे क्योंकि उनके पास ऑलरेडी बाप के बहुत पैसा है, तो वो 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 लेजी बनेंगे। तो आप तो एक जनरेशन को खराब करके जाते हो। और अगर आपके बच्चे नहीं है या बच्चे पैसे की इच्छा नहीं रखते तो कोई भी सरकार ले लेगा, कोई भी ले लेगा। तो at the end of the day that wealth is useless. तो that's how they are pity. वो दया के पात्र होते हैं, जो कंजूस होता है, जो खर्चता नहीं है पैसा। तो यहाँ कहते हैं जो फल की इच्छा रखने वाले लोग होते हैं वो उसी कृपण दया के पात्र होते हैं। दया के पात्र मतलब they are just pity, they need our compassion because they are not अंदर से वो खुश नहीं हो सकते, इसीलिए वो दया के पात्र होते हैं। कौन? जो अपने कर्मों के फलों के साथ अपने आप को आइडेंटिफाई करता है।
बुद्धि युक्तो जहातीह उभे दुष्कृत दुष्कृते तस्मात् योगाय युज्यस्व योगः कर्म सुकौशलम। इसीलिए हे अर्जुन, बुद्धि युक्त, उस बुद्धि से, उस योग से जुड़ करके यह यहीं पर इसी संसार में सुकृत अच्छे कर्म, दुष्कृत बुरे कर्म, इन दोनों को त्याग देता है। तो जो व्यक्ति इस एटीट्यूड को डेवलप कर लिया कि कर्म ड्यूटी समझ के करो, ऑब्लिगेशन समझ के करो, without being attached with the karma as doer, बिना डूअर कर्ता के रूप में अटैच्ड होकर के और बिना फल के प्रति इंटरेस्ट रख करके, और जो भी फल मिले उसमें अपने आप को सेटिस्फाई करे, सेटिस्फाई तो नहीं, अपने आप को मैं इसकी कॉज हूं इस तरह के भाव को छोड़ करके, इस तरह के भाव जब आप करते हैं, जब आपका होता है, तो वो नेचुरली सुकृत अच्छे कर्म, दुष्कृत बुरे कर्मों से वो छोड़ देता है या उसे छूट जाता है। बड़ी इंटरेस्टिंग थी, ध्यान रखिए। हमने जब शुरुआत में इसकी शुरू बात शुरू की थी कि जो लोग सोशल सर्विस करते हैं या अच्छा काम करते हैं उनको किसी तरह से ये गलतफहमी व मिसअंडरस्टैंडिंग हो बैठी है कि क्योंकि हम अच्छा काम कर रहे हैं, सोशल सर्विस कर रहे हैं, तो you don't need to do anything, हमें तो वैसे ही हम स्पिरिचुअल हो गए। Spirituality में सुकृत दुष्कृत दोनों ही नहीं होते, ना अच्छे कर्म, ना गुड एक्शन या बैड एक्शन, दोनों ही वहां नहीं चाहिए। का क्या अर्थ है कि सुकृत और दुष्कृत दोनों नहीं चाहिए? अभी तो बताया काम करना जरूरी है। मतलब है कि आप आपकी जो स्टेट ऑफ माइंड है उसमें कर्म के साथ आपकी कोई आइडेंटिफिकेशन और अटैचमेंट रहेगा ही नहीं। जब रहेगा ही नहीं अच्छा कर्म, वो तुम तुम उससे रिलेटेड नहीं हो। ध्यान रखिए, जब कहते हैं अच्छा कर्म या बुरा कर्म, आप ये मत सोच बैठिए कि आदमी बुरा कर्म लोगों को मारता जाए और कहे मैं नहीं मार रहा हूं, वो तो मेरे द्वारा मारा मरवाया जा रहा है। बात समझ में आती है? Gita को आप बहुत इजीली इंटरप्रेट कर सकते हैं। आप माफिया बन जाए, आ, आप हुलिगन बन जाए, किलर बन जाए, आप कहेंगे मैं थोड़ी मार रहा हूँ, I am not करता, I am not doer of killing. <laughs> एक वो वेब सीरीज अभी उसका सेकेंड पार्ट भी आया है, असुर करके, असुर वेब सीरीज है, कभी मौका मिले देखिए, थोड़ी क्रूएल है, बहुत क्रूएलिटी है उसमें। वो असुर का जो कैरेक्टर है, मेन कैरेक्टर जो असुर है, वो Gita का विद्वान है, वो काशी का ब्राह्मण का बच्चा है, बहुत बड़ा विद्वान है Gita का, और टेक्नोलॉजी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और इन सब चीजों में भी बहुत एक्सपर्ट है। तो वो Gita के श्लोकों के द्वारा कन्विंस्ड होता है और लोगों को मारता है, हजारों लोगों को मारता है, सारा गड़बड़ियां फैलाता है, और हर चीज के लिए वो श्लोक बोलता है, Gita को कोट करता है। बात समझ में आती है? असुर, इसलिए स्टोरी का ना उसकी है कि असुर है। तो क्या है कि आत्मा मरती नहीं है, पैदा नहीं होती है, कौन मरेगा कौन मारेगा। <laughs> जो समझता है मैं मरता हूं वो भी मूर्ख है, जो सोचता है मैं मारता हूं वो भी मूर्ख है। <laughs> इसी को बोल बोल के मारता है लोगों को। तो आप किसी भी चीज को अपने इजी अपने अपनी चीज को जस्टिफाई करने के लिए किसी भी लेवल में इंटरप्रेट करो, यूज करो। चलिए, तो सुकृत दुष्कृत कैसे नहीं करेंगे? दुष्कृत बुरे कर्म के जो करने वाले उनकी तो बात Gita में हो भी नहीं रही, वो तो ऑलरेडी हट चुके हैं। पर बताने के लिए कि जब आप ऐसे स्टेट में पहुंच जाते हैं जहां आप सिर्फ ऑब्लिगेशन, ड्यूटी समझ के कर्म करते हैं, कर्म के साथ आप मेंटली डिटैच्ड हो चुके हैं, डुअरशिप को आप अंदर से क्लेम नहीं करते हैं, जो भी रिजल्ट मिले अचीव करे, अच्छा बुरा दोनों परिस्थिति में आप आपकी माइंड स्टेबल रहता है। ऐसे व्यक्ति के लिए अच्छा कर्म बुरा कर्म दोनों कोई ये अलग ही हो जाते हैं, उससे हट जाता है। तस्मात् योगाय युज्यस्व, इसीलिए हे अर्जुन उसी योग के लिए ही ट्राई करो, उसी योग को प्रैक्टिस करने के लिए स्ट्राइव करो।
और योग कर्मसु कौशलम, ये देखिए योग कर्मसु कौशलम। इससे पहले आपने पढ़ा था अड़तालीस में, ये देखिए समत्वम योग उच्यते, ये एक डेफिनेशन था, समत्वम योग उच्यते। और अभी जो आपने पढ़ा योग कर्मसु कौशलम, ये योग के दो डेफिनेशन है। आपकी माइंड जब माइंड में जब इक्वानिमिटी आ जाए, इक्वानिमिटी कब? अच्छे में, बुरे में, डार्क में, लाइट में, अचीवमेंट में, फेल्योर में, हर परिस्थिति में, निंदा में, प्रशंसा में, किसी भी परिस्थिति में जब आपकी माइंड स्टेट ऑफ इक्वालिटी में आ जाए, वही योग है। अभी फिफ्टीएथ श्लोक में क्या कह रहा है? योग कर्मसु कौशलम, कर्मों में जो कुशलता है, जो स्किल है, स्किल, एक्सपर्टीज, वही योग है। तो कर्म में मतलब जब आप इस तरह के बुद्धि वाले कर्मों को करेंगे, जो भी फल मिले उसको आपको उसके साथ अपने आप को आइडेंटिफाई नहीं करेंगे। अचीवमेंट हो या अचीवमेंट ना हो, दोनों परिस्थिति में इवन टेम्पर्ड रहेंगे, समान समान भाव में रहेंगे। ये आपकी स्किल है। कर्म करते समय यही स्किल जब आ जाए तो उसको योग कहते हैं। पर ये तो ठीक है, योग के दृष्टि से कौशलम, कुशलता, स्किल की बात, पर मेरी और एक ऑब्जर्वेशन है योग कर्मसु कौशलम और योग समत्वम उच्यते में थोड़ा लोअर लेवल की अंडरस्टैंडिंग मैं समझाना चाहता हूँ डे टू डे लाइफ में। आप किसी भी काम में जो आपकी एक्सपर्टीज बनती है, कुशलता आती है, स्किल डेवलप होता है, वो तभी आता है जब आपका माइंड शांत हो, ट्रैंक्विल हो। जब आप शांत मन होता है, डिस्ट्रैक्शन नहीं होता। डिस्ट्रैक्शन मोस्टली फलों के कारण होता है, रिजल्ट के कारण। तो आपकी मन जितना शांत होता है तो आपकी कर्म में उतनी स्किल डेवलप होता है। चलो एग्जाम्पल लेते हैं। दो बच्चे हैं जो कॉलेज में या स्कूल में पढ़ते हैं, एनुअल एग्जामिनेशन के लिए।
एक पढ़ता है जस्ट टू टू स्टडी, उसको पढ़ना है, साल भर पढ़ता है, एंजॉय करता है, पढ़ाई करता है, खाता है, पीता है, खेलता है, एंजॉय करता है, एग्जाम में भी जाता है, फोकस करता है, लिख करके आ जाता है। दूसरे को स्ट्रेस है कि अगर मैं फेल हो गया, मेरा नाइन्टी परसेंट आएगा कि नहीं, एटी परसेंट आएगा कि नहीं, क्वेश्चन इजियर होगा कि हार्ड होगा, अगर कुछ ऐसा हो गया तो क्या होगा। और वो क्वेश्चन पेपर मिल भी गया है, क्वेश्चन पेपर देखते अच्छा ये तो हार्ड पड़ गया, अब मैं क्या करूं। तो आपके माइंड में इतने सारे थॉट्स चलते हैं। ये थॉट्स आपके क्यों चलते हैं? क्योंकि आप बहुत ज्यादा रिजल्ट के लिए वरीड हो, क्योंकि आप अननेसेसरी रिजल्ट के लिए वरीड हो। तो जो आपका पढ़, आप पढ़ाई में भी बैठते हो, जब आप बुक खोल के भी बैठते हो, आपके दिमाग में, ये मैं जो कह रहा हूँ बिल्कुल रियल एक्सपीरियंस से कह रहा हूँ लोगों के, जब आप बुक खोल के बैठते हो, आंख में दिमाग में चलता है मैं पास हो जाऊंगा कि नहीं, मैं उसे टॉप करूंगा कि नहीं, मेरे नाइन्टी परसेंट आएगा कि नहीं। तो ये जब दिमाग में आपका चल रहा होता है और आप पढ़ते समय बार बार आपके दिमाग में वही वही चीजें डिस्ट्रैक्ट करते हैं, तो आप फोकस नहीं हो पाते। दूसरा बच्चा वो पढ़ता है, वो पढ़ता है, श्लोक लिखा है विहाय का, उसके दिमाग में और कुछ नहीं चल रहा है, नथिंग is going on. वो जो भी पढ़ रहा है हंड्रेड परसेंट दे रहा है, कोई उसको चिंता नहीं है रिजल्ट क्या होगा नहीं होगा। आप खुद बचाइए, लास्ट में जब एग्जाम होगा किसका रिजल्ट बेटर होगा? उसी का होगा जिसको फल की चिंता नहीं है, वो बस अपने पढ़ाई में फोकस कर रहा है और एंजॉय, एग्जाम भी, भी एंजॉय में दे रहा है, उसको कोई स्ट्रेस नहीं है। तो जब आपका मन शांत होगा, शांत तभी होगा जब आप रिजल्ट के बारे में सोचेंगे नहीं या चौबीस घंटे स्ट्रेस नहीं लेंगे। आप अपने काम को एंजॉय करो, इन्वॉल्व होकर के करो, एंजॉय करो और करो, जो सामने आता है फेस करो एंड करो। तो आपका मन जितना शांत होगा उतना फोकस्ड होगा, जितना फोकस्ड होगा उतने आपकी स्किल डेवलप होगा। तो उससे दो फायदे हुए, आपका मन भी शांत हुआ, योग, आप जो कर्म करोगे उसमें स्किल डेवलप होगा, आप बाकियों के कंपैरिजन बेटर वे में करोगे, बेटर अंडरस्टैंडिंग से करोगे, आपका रिजल्ट, आपका कर्म, आपकी प्रोडक्ट ज्यादा बेटर होकर आएगा, क्योंकि आप स्ट्रेसलेस में टेंशन फ्री होकर काम करते हो, तो आपका प्रोडक्ट भी बेटर बनेगा। योगा कर्म, बात समझ में आई?
ये कॉमन लोगों की यूज के लिए बताया। बाकी जो Gita के भाव है वो तो दूसरा है कि आप वो जो डिटैचमेंट में और दोनों स्टेजेस में, नेगेटिव या पॉजिटिव स्टेज में आपका माइंड जब इक्वल स्टेट में रहे, वही योग है और उसी में स्किल लेना ही योग है। पर इसको आप आम लोगों की भाषा में भी समझें, बहुत यूजफुल चीज है। और मैंने तो स्टूडेंट की एग्जाम्पल दी, आप डॉक्टर हो, आप इंजीनियर हो, आप पॉलिटिशियन हो, सब जगह अप्लाई होता है। डॉक्टर रिलैक्स होकर जाए, वो अपने काम को ऑनेस्टली करे, अपनी पढ़ाई ऑनेस्टली किया, सर्जरी के रूम में जाता है, ऑपरेशन थिएटर में जाता है, रिलैक्स होकर जाता है, उसको नहीं पता at the end of the day क्या होना है, वो अपनी ड्यूटी को बहुत कूल और काम होकर करता है, उसका रिजल्ट बेटर निकलेगा। या वो डॉक्टर जो टेंशन लेकर जाता है, पता नहीं सर्जरी ठीक होगी कि नहीं होगी, पता नहीं सर्जरी करते समय मेरा हाथ कांपेगा कि नहीं कांपेगा, कहीं ब्लड प्रेशर हाई हो गया तो क्या करूं, ये हो गया तो क्या हो गया, मेरे हाथ से ये गिर गया तो क्या करें, उसका उसका सर्जरी ज्यादा बेटर होगा। ये डिसाइडेड। जो बिजनेस करने जाता है, पैसा इन्वेस्ट करता है, वो अगर दस चीजें सोच के इन्वेस्ट करेगा, पैसा डूब तो नहीं जाएगा, कहीं आगे तो नहीं होगा, तो उस वो ज्यादा सक्सेसफुल होगा। वो बिजनेसमैन जो डेयरिंग है, सोच स्किल के साथ काम करता है, जो होगा देखा जाएगा, उसका रिजल्ट अच्छा होगा। ये क्लियर है, बात समझ में आती है? ज्यादातर माँ बाप दुखी क्यों होते हैं? अब बच्चा अभी फर्स्ट ग्रेड में, फिफ्थ ग्रेड में, एट्थ ग्रेड में पढ़ाई नहीं की, उसकी पूरी लाइफ की अपना वो दिमाग में बैठा दिया, इसको मैं ये पढ़ाऊंगा, इतना नंबर लाएगा, इतना रिजल्ट बनाएगा, ये बनेगा। फिर अगर थोड़ी बहुत इधर उधर हो जाता है भी टेंशन में, रात की नींद खराब। ये क्यों सोचते हो? नेचुरली बच्चे को डेवलप होने दो, है ना, उसकी इंटरेस्ट देखो, उसकी स्किल देखो, जैसा जैसा अगर बहुत कमजोर पड़ा, don't worry, उसको उसी कम लोग कमजोर टैलेंट वाले भी, कमजोर मेहनत वाले भी आगे जाकर कुछ ना कुछ कर बैठते हैं। क्योंकि तुम कहोगे जी ये मेरी ड्रीम है, ये ड्रीम नहीं है, तुम उस अवर कर्म वाले हो, इंफीरियर कर्म करने वाले व्यक्ति हो। <laughs> तो ये कॉमन लोगों के लिए तो बात समझ में आई। योग कर्मसु कौशलम, कर्म में जो एक्सपर्टीज आती है वो भी योग है, ऐसा मेरा ऑब्जर्वेशन है। और एक्सपर्टीज आपकी तभी आती है, स्किल तभी आता है जब आप बिल्कुल ट्रैंक्विल माइंड के साथ, शांत मन के साथ करते हो। और शांत तभी होता है जब आप अननेसेसरी अननेसेसरी रिजल्ट के बारे में बहुत ज्यादा स्ट्रेस नहीं।
कर्मजं बुद्धि योक्ता हि फलं त्यक्त्वा मनीषिणः जन्म बंध विनिर्मुक्ताः पदं गच्छन्त्यनामयम्। जो मनीषी लोग होते हैं, मनीषी जो सोचते हैं, जो समझते हैं, जिन जो मनन चिंतन करते हैं, थिंकर्स होते हैं। थिंकर्स दो तरह के होते हैं ना, जिसको आप कहते हैं चिंता ज्यादा मत करो। एक होता है जब आप अननेसेसरी हर ओवर थिंकिंग कहते हैं, वो तो बुरी चीज है, वही प्रॉब्लम का जड़ है। पर किसी भी चीज के बारे में डिलिबरेट करना, डिस्क्रिमिनेट करना, ये भी चिंतन भी है ना। यही मनीषियों का काम। मनीषी मतलब great people, great people in the sense wise people. और वाइज या ज्ञानी का मतलब होता है जो चीजों को इजीली डिस्क्रिमिनेट कर लेते हैं। डिस्क्रिमिनेट, ये सही है, ये गलत है, ये करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, ये ब्लैक है, वो व्हाइट है, ये रेड है, ये ब्लू है, ये जो भी दुनिया जैसी है उसको एज it is पढ़ लेते हैं, समझ पाते हैं अपनी बुद्धि से, विवेक से, उन्हीं को मनीषीण मनीषी कहते हैं, बहुवचन में मनीषिण। तो जो मनीषी लोग होते हैं वो बुद्धियुक्ता इसी कर्म योग की साधना से, प्रैक्टिस से, कर्मजम फलम त्यक्त्वा, कर्म से पैदा होने वाला जो रिजल्ट है, वो रिजल्ट जो कर्म से ही बना पैदा होता है, उसको त्याग देते हैं, रिनाउंस कर देते हैं। त्याग या रिनाउंस का मतलब ये नहीं है कि आपने आम का पेड़ लगाया और जो आम फले आप नहीं खाए किसी को दे दिया, या आपने ऑफिस में काम किया, जो सैलरी मिली वो सैलरी नहीं लिए, बोले मैं नहीं लूंगा, इसको नहीं कहते त्याग देना। बात है कि फल जो मिले, पुराने श्लोकों को कनेक्ट करिए, फल जो मिले उससे अपने आप को कनेक्ट नहीं होने देना, कि उसके डुअरशिप के लिए आपको अपने आप को रिस्पॉन्सिबल नहीं बनाना, अपने आप को उसको डुअरशिप से हटाना मेंटली, और जो भी मिला अच्छा बुरा जैसा भी मिला उसको प्रसाद परमात्मा की आशीर्वाद समझ के एक्सेप्ट कर लेना, जो मिला ठीक। इसीलिए यहां से मुझे एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज याद आई। <clears throat> आप देखेंगे आजकल भी आप जब पंडित जी या कोई भी आपके यहाँ पूजा पाठ हवन कीर्तन करने आते हैं तो आप इनको जब फी देते हैं, फी ही देते हैं। अब क्या बोलते हैं आप? फी थोड़े बोलते हैं, दक्षिणा के। जब मैकेनिक आता है, कोई दूसरा काम करने आता है, उसको आप फी कहते हो, कितना फी है आपकी। तो पंडित जी को आप फी नहीं बोलते हो, दक्षिणा बोलते हो। दक्षिणा एक्चुअली फी ही है। पर ये दक्षिणा का कंसेप्ट समझिएगा, बड़ा इंटरेस्टिंग कंसेप्ट है। क्यों ये एंशिएंट भारत में व हमारे Sanatan dharma में ये दक्षिणा का कंसेप्ट आया, और ये कंसेप्ट ब्राह्मणों के साथ आया, ब्राह्मणों के लिए। पहले तो दक्षिणा का अर्थ समझिए। दक्षते जिसके द्वारा दक्षता आती है, दक्षता समझते हैं, स्किल। आपको कंपेंसेशन ना मिले तो आप कैसे काम करोगे? कंपेंसेशन तो चाहिए। खैर दक्षिणा इसी अर्थ में आया क्योंकि वो स्किल आता है, इसलिए दक्षते दक्षिणा, और दक्षिणा का लिटरेरी मीनिंग है फी। पर जो मैं बताना चाहता हूं ये नहीं, प्राचीन काल में जितने भी सर्विसेज थे सब, जैसे आज ये सबके लिए पैसा होता है, सबके कुछ ना कुछ, अब कुम्हार घड़ा बनाएगा तो भी पैसा लेगा, मैकेनिक आपका गाड़ी ठीक करेगा तो भी पैसा लेगा, कुछ भी आप करते हैं पैसा तो देते हैं। तो जो ब्राह्मण किसको कहते हैं? जो एजुकेशन में इन्वॉल्व है, जिसको आजकल आप कहते हैं इंटेलेक्चुअल्स, प्रोफेसर्स, मीडिया वाले, writers, authors, intellectuals, thinkers, philosophers, scientist, जो नॉलेज से रिलेटेड जुड़े रहते हैं उन्हीं को ब्राह्मण कहा गया। जो नॉलेज से रिलेटेड लोग हैं, अगर वो एम्प्लॉई बनेंगे, ध्यान से सुनिए, तो नॉलेज हमेशा कंप्रोमाइज्ड, क्योंकि फिर राजा जैसा चाहे आपको वैसा बोलना पड़ेगा, वैसा करना पड़ेगा। आप सच बोल नहीं सकते, सच लिख नहीं सकते हो, सच फाइंड नहीं कर सकते हो। और ज्ञान का पर्पस क्या है? जो जैसा है यत यथास्ति तस्य तथैव, जो जैसा है उसको वैसा ही जानना, वैसा बोलना, वैसा बताना।
पर जब आप एम्प्लॉय हो जाते हैं, सबऑर्डिनेट हो जाते हैं, तो फिर आप सही ज्ञान को ना बता सकते हैं ना रिसर्च कर सकते हैं। और इसका एग्जाम्पल आप एंशिएंट यूरोप की देखिए, एंशिएंट अरब की देखिए, कैसे वहां जो साइंटिस्ट वगैरह या ओपन थिंकर होते थे उनको कैसे मारा जाता था, जलाया जाता था। बहुत सारा एग्जाम्पल आपके पास है। और इसका दूसरा एग्जाम्पल है मॉडर्न वेस्टर्न कल्चर में यूनिवर्सिटीज को ऑटोनॉमस बनाया गया। जो मॉडर्न वेस्टर्न एजुकेशनल सिस्टम है वही एंशिएंट थॉट था। क्या कि जो एजुकेशन है, जो स्टडी है, ये फ्री होना चाहिए, इसमें एम्प्लॉयर, एम्प्लॉयमेंट, एम्प्लॉय नहीं होना चाहिए। गुरुकुल खोले जाते थे तो गुरुकुल में भिक्षा करनी पड़ती। भिक्षा मतलब बेगिंग। क्यों? राजा का बेटा भी वहां पढ़ता था, बड़े बड़े जो लैंडलॉर्ड है उनके बच्चे भी वहीं पढ़ते हैं, एलिट्स के बच्चे वहां पढ़ते हैं। वो राजा तो जब चाहे तब पूरा पैसा दे देगा, कोई भी लैंडलॉर्ड दे सकता है, पर कोई भी गुरुकुल में कभी भी राजा, मंत्री या किसी एलिट से पैसा नहीं लिया जाता। गुजारा कैसे करते थे गुरुकुल वाले? रोज बच्चे भिक्षा के लिए जाएंगे, भिक्षा मतलब बेगिंग के लिए। और कहाँ जाएंगे? रूल देखिए, ध्यान से सुनिए, किसी भी गांव में तीन दिन तीन बार से ज्यादा नहीं जाएंगे। They, they should not go to any village or any place more than three times. किसी पर्टिकुलर घर में तीन बार से ज्यादा मांगने नहीं जाएंगे। इसका क्या मतलब है? They should go always to new people, new house, new village. क्यों? और क्योंकि जो देने लगेगा रेगुलरली, फिर वो कुछ ना कुछ आपसे एक्सपेक्ट करेगा, ऐसे चलो, ऐसे करो। बात समझ में आती है? तो कॉमन लोगों से पैसा लिया जाएगा और वो कॉमन लोग भी बदलते रहेंगे। और जिस दिन नहीं मिला, don't worry, जंगल में फल मूल खा ले। ये गुरुकुल चला। और जो ब्राह्मण है वो कैसे कमाई कैसे करेंगे? वो तो पढ़ने लिखने पढ़ाने लिखाने में रहे, राजमहल में भी रहते थे, पर राजाओं के सैलरी या जो एक बाकी एम्प्लॉय के लिए जो सैलरी होती है वो नहीं लेते थे।
तो वो क्या करते थे, ये जो यजन, याजन, दान, या तो वो यज्ञ वगैरह करा करके दक्षिणा लेते थे। दक्षिणा मतलब इन इंडिपेंडेंट फी, मतलब वो किसी के सैलरी बेस्ड नहीं है। अच्छा, जब आप इंडिपेंडेंट काम से काम करते हो ना, एक मैकेनिक है, वो आ, आ, वो आपके घर, वो उसकी मर्जी, आप उससे ठीक से बात नहीं करोगे वो कल नहीं आएगा, दूसरे घर में जाएगा, उसके पास ये फ्रीडम है। तो ब्राह्मणों को वो फ्रीडम मिले, इसीलिए दक्षिणा व्यवस्था की गई कि they should not, their life should not based on salary, they should not be treated as employee. दक्षिणा पर अंग्रेजी में फी है। आजकल जो आप पंडितों को देते हैं उसका कोई सेंस नहीं है, वो तो वो तो पैसे के लिए ही करते हैं ना, उनका कोई ज्ञान है ना समझ है, वो तो वो तो जस्ट आप वो जस्ट ट्रेडिशन को फॉलो करते हो। आज किसी भी पंडित को, बाबा को जो कुछ देते हो दक्षिणा नहीं है, वो जस्ट या तो आप दान देते हो, चैरिटी करते हो, या पैसा देते हो, फी देते हो। There is nothing दक्षिणा। दक्षिणा उस समय था जब किसी इंटेलेक्चुअल को किसी पर डिपेंड करना ना पड़े अपने इंटेलेक्ट को कंप्रोमाइज करने, वहीं से कंसेप्ट पैदा हुआ दक्षिणा। बात क्लियर हुई? चलिए, ये एक इंटरेस्टिंग चीज था। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो जो मनीषी लोग होते हैं, इंटेलेक्चुअल या वाइज मैन होते हैं, वो कर्म से मिलने वाले, हम तो कहीं और चले गए, वापस आते हैं। कर्म का जो रिजल्ट है उससे उसको त्याग देते हैं। त्यागने का अर्थ नहीं है कि वो छोड़ देते हैं, उस फल के साथ अपने आप को आइडेंटिफाई नहीं करते हैं। ऐसा करने पर क्या होता है? जन्म बंध विनिर्मुक्ता, तो वो जन्म बर्थ का जो बंधन है, जो बॉन्डेज है, उससे छूट जाते हैं। बड़े ध्यान से सुनिए, पहले भी मैंने बताया था, हमें डर किससे लगता है, मौत से या पैदा होने से? मौत से। हर व्यक्ति किस चीज से छुटकारा पाना चाहता है? डेथ से। और उस डेथ से छुटकारा पाने के लिए हमारे पूर्वजों ने क्या रेमेडी निकाली कि जन्म से छुटकारा पाओ, क्योंकि डेथ दिखता तो है प्रॉब्लम, पर डेथ प्रॉब्लम नहीं है, डेथ तो पेन है।
पेन किलर कितना खाओगे? बात समझ में आ रही है? पेन किलर कितना खाओगे? वो पेन है, पेन आता है कैंसर से, पेन आता है और बहुत सारे और बहुत सारे प्रॉब्लम है। बीमारी को ठीक करो ना कि पेन को ठीक करो। पेन प्रॉब्लमेटिक है, ये दोनों एक्सेप्ट करते हैं, पर उस पेन को कैसे फिक्स करना, दो रास्ता है। कॉमन लोग पेन किलर खा के ठीक करते हैं, स्मार्ट लोग पेन का रीजन कॉज को आइडेंटिफाई करते हैं और उस रूट को फिक्स करते हैं। हमारे पूर्वजों ने डेथ को प्रॉब्लम नहीं माना, कॉज नहीं माना, बोले ये पेनफुल है, पर इस पेन का रूट उन्होंने ढूंढा और कहां मिला? बर्थ में। <laughs> क्योंकि तुम तब तुम मरोगे क्योंकि तुम पैदा हुए हो। न मरने का एक ही रास्ता है, पैदा मत होना। अगर तुम पैदा हो गए, दुनिया में कोई भी ताकत तुम्हें मरने से बचा नहीं सकता। और इसीलिए हमारे सारे पुराणों में, जो माइथोलॉजी में हजार हजार कहानियां भरी पड़ी है इस बात की, ये जो असुर राक्षस लोग जिसको कहा, और ये असुर राक्षस डेलिबरेटली वर्ड यूज हुआ है उन लोगों के लिए जो ठीक से चीजों को, वो जो Spirituality को भी हमेशा मैनिपुलेट कर लेते हैं। तो उन्होंने तपस्या करते, वो भी योग करते थे, वो भी स्पिरिचुअल प्रैक्टिस करते थे, किसके लिए? मौत ना आए। और स्टोरी क्या होती है कि उन्होंने ब्रह्मा की साधना तपस्या की, बहुत ज्यादा स्पिरिचुअल प्रैक्टिस की, शिव की, ब्रह्मा की, विष्णु की, जो भी। तो फिर शिव खुश होकर के बोले बेटे क्या चाहिए? तो राक्षस बोलता है मुझे इमोर्टल बनाओ। बोले ये तो हो नहीं सकता, कुछ और मांगो। नहीं नहीं नहीं, मुझे यही चाहिए, मुझे नहीं मरना। बोले बेटे ये हो ही नहीं सकता, पर क्या है कि हम तुम्हें, अब तुम इतनी तपस्या कर रखे हो, हम तुम्हें छोड़ के भी नहीं जा सकते, देखो फंसाओ मत हमें, हमें तो तुम्हें, तुमने तपस्या की और हमें तुम्हें वो बून या वर देना ही देना है, पर मौत से बचा नहीं सकते। फिर वो असुर क्या मांगता है कि मैं ऐसे नहीं मरूंगा, ऐसे नहीं मरूंगा, ऐसे नहीं मरूंगा। वो हिरण्यकश्यप की स्टोरी आपने पढ़ी, ये सिर्फ हिरण्यकश्यप की नहीं, रावण की भी वही स्टोरी है, सबकी यही स्टोरी है। और इसीलिए वो राक्षस कहलाते हैं, जबकि रावण ब्राह्मण है, हिरण्यकश्यप राजा है, सब पढ़े लिखे हैं, सब एजुकेटेड हैं, सब सब सबके सब वही हैं, बस एक Spirituality को मैनिपुलेट करते हैं, क्या मौत से छुटकारा दिला दो।
फिर वो वो देखते हैं ब्रह्मा विष्णु महेश जिसको भी प्रार्थना की, वो देखते हैं ये मंद बुद्धि है, स्टूपिड है, ये समझता नहीं है। फिर उसको घुमा फिरा करके ऐसे टेढ़े मेढ़े वर दे देते हैं। क्या कहते हैं, अच्छा भाई चलो देख, सीधा तो मैं नहीं कह सकता तो नहीं मरेगा, पर इतना मैं कह सकता हूं तुझे कोई इंसान नहीं मार सकता। जी अच्छा, पर देवता लोग हैं, चलो देवता भी नहीं मार सकता। जी राक्षस लोग हैं, चलो राक्षस भी नहीं मार सकता। अच्छा, तो खुश हो गया, पता चला चींटी ने मार दी। <laughs> तो आप अपने दिमाग कहां तक चला रहे? तो ये पुराणों की जो कहानियां है वो मैसेज क्या देना चाहते हैं कि तुम कुछ भी कर लो, मौत को जीत नहीं सकते हो। और दूसरे साइड में ऋषि मुनि, उन्होंने क्या निकाला कि देखो मौत स्कैरी है, मौत पेनफुल है, और हम भी चाहते हैं मौत ना आए। और मौत ना आने का उपाय पेन किलर नहीं, जड़ ढूंढो। और उन्होंने जड़ ढूंढा, भाई मरता वही है जो पैदा होता है। तो अगर किसी को ना मरना है तो वर्क एंड बर्थ, पैदा होने पर काम करो कि पैदा ही ना हो। पैदा क्यों होते हैं हम? पैदा होने के लिए क्या चाहिए होता है? रेमेडी। आप पैदा होते हैं तीन चीजों के साथ। आपको एक बॉडी चाहिए, human body, animal body, tree, plant, जो भी हो, आपको एक बॉडी चाहिए पैदा होने का। लाइफ स्पैन चाहिए, कितने दिन तक आप जिएंगे, और भोग, जाति, आयु, भोग, पतंजलि लिखते हैं, है ना। भोग मतलब आपका कैसे एक्सपीरियंस रहेगा, लाइफ एक्सपीरियंस रहेगा। ये तीनों मरण आपको जन्म के रूप में, जन्म के साथ आते हैं। पर ये तीनों किससे डिसाइडेड होते हैं? हमारे कर्मों से। जिस तरह के हम कर्म करते हैं, वो कर्म को करते समय जितना जो मेमोरी हम इकट्ठा करते हैं, उस मेमोरी के बेस पर हम मरने के बाद मैं पैदा हूंगा या नहीं हूंगा, फर्स्ट थिंग। अगर पैदा हुआ तो कैसा बॉडी मिलेगा, सेकंड थिंग। क्या एक्सपीरियंस रहेगा, थर्ड थिंग। और कितना लाइफ स्पैन होगा, फोर्थ थिंग। ये डिसाइडेड होता है। तो हमारे पूर्वजों को पता चला मौत से बचने का रास्ता जन्म से होता है, और जन्म भी कोई रूट नहीं है, जन्म का भी कॉज जो है वो हमारे अटैच्ड कर्म है।
जो कर्म हम करते हैं वो कर्म, कर्म के रिजल्ट, उसके साथ जो हमारी अटैचमेंट है, उस अटैचमेंट के कारण जो मेमोरी कलेक्ट होता है, जिसको संस्कार कहते हैं, वही कारण है। उसी के बेस पर आपको मरने के बाद जन्म मिलता है, जन्म के कारण फिर और सारी चीजें इन्वॉल्व होती हैं। तो काम किसमें करना है? मौत पर बोले नहीं, जन्म पर बोले नहीं, कर्मों पर करो। कर्मों पर क्या करें? काम करना छोड़ दे। बोले कहां तक छोड़ोगे? पहले पढ़ा या आगे पढ़ोगे? कृष्ण ने बोला कि जो काम नहीं करते ना वो हिपोक्रेट होते हैं। क्या क्या काम छोड़ोगे? बैठना छोड़ दोगे, उठना छोड़ दोगे, सोना छोड़ दोगे, देखना छोड़ दोगे, क्या क्या छोड़ोगे? बस जो ऑब्लिगेटरी ड्यूटीज है उसी को छोड़ लोगे, ऑफिस जाना छोड़ दोगे <laughs> है ना, जो प्रोडक्टिव काम है उसी को छोड़ोगे, बाकी तो क्या खाना पीना बैठना उठना तो नहीं छोड़ोगे। तो ये हिपोक्रेसी है, काम नहीं छोड़ सकते हो। तो रास्ता ये निकला, काम करो, डुअरशिप की वो मत रखो कि मैं ही कर रहा हूं। रिजल्ट जो मिल रहा है उसके प्रति अपने आप को आइडेंट उसके साथ अपने आप को आइडेंटिफाई मत करो। अपनी ड्यूटी समझ के, ऑब्लिगेशन समझ के काम करो। जो मिले उसको प्रसाद समझ के एक्सेप्ट करो, जो अभी तक आप पढ़ रहे थे। और सिद्धि हो असिद्धि हो, अचीवमेंट हो फेल्योर हो, हर परिस्थिति में मन को शांत रखो। उससे इस जीवन में ध्यान रखिए, इस लाइफ में भी तुम खुश रहोगे, शांत रहोगे, ट्रैंक्विलिटी बनी रहेगी। और मरने के बाद जन्म बंध विनिर्मुक्त, जन्म की जो पैदा होने के लिए जो कॉज है वो लिंक ही टूट जाएगा। जब लिंक टूट जाएगा तो क्या होगा? पदम गच्छन्ति अनामयम, फिर तुम ऐसे स्टेट, ऐसे पोजीशन को प्राप्त करोगे जो अनामय है, विदाउट मिजरी है। और वो कौन सा स्टेट है? जहां कोई दुख नहीं, कष्ट नहीं, ऐसा स्टेज, उसी को आप कहते हो मोक्ष, मुक्ति, निर्वाण। और इस ये थोड़े नेगेटिव वर्ड हैं। मोक्ष मतलब फ्रीडम, मुक्ति मतलब फ्रीडम। इसकी पॉजिटिव वर्ड क्या है? फ्रीडम तो हो गया, फ्री हो गया, तो क्या है? फ्री होने से क्या हो जाता? परमानंद।
Then you will realize that the supreme bliss, ये उसकी असली मजा है। मोक्ष एक नेगेटिव नहीं है, बुद्धिज्म में नेगेटिव है, बुद्धिज्म में जस्ट फ्रीडम हो गया आपकी, पर हिंदू धर्म में मोक्ष एक नेगेटिव वर्ड नहीं है, पॉजिटिव वर्ड है। क्या कि आपको पेन एंड प्लेजर की साइकिल से छुटकारा मिलेगा, और जो मिलेगा वो एब्सोल्यूट प्लेजर मिलेगा, जहां पेन जीरो है, जहां जहां किसी भी तरह की डिस्ट्रैक्शन जीरो है। It's pure, it's a full of full तो नहीं, ओशियन ऑफ ब्लिस, आनंद सागर है ना परमात्मा। वो आप इसी को कहते हैं परम आनंद, सुप्रीम ब्लिस। और तुम जब उस सागर में जाओगे, डूबोगे, अब जब समुन्द्र में डूबेगा वो नमकीन पानी तो पिएगा, और क्या पिएगा। तो जब आप वो आनंद सागर में डूबोगे तो आनंद ही तो भोगोगे, तो और भोगोगे क्या, और कुछ बचेगा ही नहीं। <laughs> तो Sanatan dharma में मोक्ष एक पॉजिटिव भी है, नेगेटिव छुटकारा पाना, पॉजिटिव परमानंद को पाना। तो तुम वहां अनामय दुख रहित मिजरी लेस स्टेट को प्राप्त करोगे।
चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो अच्छा लगे लाइक भी जरूर करें।